हेलो नमस्कार मेरा नाम है बिजे ठाकर और स्वागत आपका एक और नहीं बीडियो में आज के इस बीडियो में मैं आपको पांच ऐसे एक्सरसाइज़ों के बारे में बताऊंगा जो आपकी बोडी की ग्रोथ के लिए बहुत जरूरी है अगर ये पांच एक्सरसाइज आपके वर्काउट रूटीन से मिसिंग है तो आप कभी भी बोडी का साइज नहीं बढ़ा पाएंगे क्योंकि इन पांच एक्सरसाइज़ों से आपकी बोडी का साइज तो बढ़ता ये साथ में आपका टेस्टरसाइज का लेवल भी बहुत तेजी से बुष्ट होता है ये पांच एक्सरसाइज आपके मल्टीपल मसल्स को एक साथ टार्गेट करके आपकी बोडी को एक डिसेंट लुक देते हैं तो अगर आपको भी अपना स्टेमना बढ़ानी है स्टेंट बढ़ानी है शरीर में टेस्टरसोन का लेवल बढ़ाना है आप चाते हैं कि आपकी मसल्स ज्यादा से ज्यादा गुरो हो तो आप इस वीडियो को पूरा देखकर फाइदा उठा सकते हैं हमारी जो पहली एक्सराइज है वो है बारबल बेंच प्रेस चेस्ट का साइज बढ़ाने के लिए सरीर की स्टेंट बढ़ाने के लिए और हातों की ताकत बढ़ाने के लिए इस से बढ़िया कोई दूसरी एक्सराइज नहीं है लेकिन इसमें लड़के क्या गलती करते हैं कि 20 kilo bet इधर फशा लिया, 20 kilo इधर फशा लिया और 10 kilo की रोड हो गई यानि 50 kilo bet से सालों साल इसे exercise को करते रहते हैं Progressive over low लगाते नहीं है 50 kilo bet से कभी आपकी body का size बढ़ेगा अगर आप सालों साल इसी बेड से करते रहोगे तो कभी नहीं बड़ेगा बोडी का साइज बढ़ाने के लिए उसपर प्रोग्रेसिव ओफ लोड लगाना बहुत जरूरी है जब तक आप progressive overload नहीं लगाओगे तब तक आपकी body का size नहीं बढ़ेगा आपकी strength गेननी होगी देखो भाई जितना weight उठाने के आपकी body को आदत पड़ चुकी है अगर आप सालों साल उसी weight से exercise करते रहोगे तो उससे आपकी body को क्या फरक पड़ने वाला है कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि आपकी body उस weight की used to हो चुकी है आदी हो चुकी है तो इसलिए अगर आपको body का size बढ़ाना है मसल्स का size बढ़ाना है तो progressive overload लगाना बहुत जरूरी है जिस दिन भी आपका chest day होता है जब भी आप barbell bench press को करते हो तो उसमें कुछ न कुछ आपको weight increase जरूर करना है कोई जरूरी नहीं है कि आपको पहले अपते में 10 kg increase करना है पहले अपते में आप 1 kg increase करें इस तरीके से दीरे-दीरे दूसरे अपते में 1.5 kg करें कभी reputation को increase करें कभी weight को increase करें तो इस तरीके से अगर आप करेंगे तो आपके chest का size बढ़ेगा आपकी strength gain होगी हातों की तागत बढ़ेगी बारबल bench press body का size बढ़ाने के लिए बहुत अची exercise है दूसरी exercise है push up देखो body building में push up को एक fundamental exercise की तोर पर देखा जाता है और छोटे से लेकर बड़े bodybuilder तक यह सब की favorite है क्योंकि इससे आपके multiple muscles एक साथ काम करते हैं जिससे की muscles का size बढ़ता है पर इसके साथ भी आपको वही गलती नहीं करनी है अगर आप 20 push up लगाते हैं तो आपको हमेशा BC नहीं लगानी है आपको increase करते जाना है वही वाली बात है कि progressive overload आपको लगाना है अगर आप 20 push up आसानी से लगा लेते हो और हमेशा BC लगाते जा रहे हो तो से आपकी body को क्या फरक पड़ेगा अब आपको दीरे दीरे करके increase करना है आज आप 20 लगा रहे हो फिर 25 करें फिर 30 करें लड़के 500 push up तक पहुंचाते हैं और आप अभी 20 push up पर रहे हो तो बोड़ी का साइज बढाने के लिए इस्टेंथ गेन करने के लिए पूरी बोड़ी को सही शेफ देने के लिए सही आकार देने के के लिए पुसप एक mini wash अगर आप इसको तरीके से का रो तो तीशरी ऐक्सियाज विप अब कापी लड़के देलिफ्ट का नाम सुनकर घबरा जाते हैं फोगलद का लेक् innovation को करते नहीं देखो देखोड़ी अइसा नहीं करना है अगर आपको अपने मल्टिपल मक्टल heute यह अधिन्त भड़ानिये तो डेटसों किलों से स्टार्ट कर्णीये ना तो यह? किसी ने INF казांस से स्टार्ट करूंगा नहीं किầ nost ऐसे कीता धराई है यह जिसको आप देख रहे हैं और गएचिक फेले 10 खेलत को और तो आप ज़से स्टार्ट करें कोई आपको नहीं देख रहा है आपकी कोई विजयत्ति नहीं हो रही है। ईगोलिफ्टिंग बिलकुल नहीं करें। ऐगोलिफ्टिंग करोगे तो एंजरी होगी, हंड़ेट परसेंट होगी। तो इसलिए ईगोलिफ्टिंग आपको नहीं करनी है। आप 10 kg बेट इधर लगाएं, 10 kg इधर लगाएं. पहले शीखने, करें आदस डालें. तो डेड़ लिप्ट एक्सेसाइज आप कभी भी मिशना करें. पहले आदस डालें, धिरे-धिरे करके शीखें, कम बेट लगा कर सीखें, और प्रोपर फोर्म में करें. तो deadlift exercise, मसल्स का size gain करने के लिए बहुत अच्छी exercise है यह आपके multiple muscles को एक साथ target करती है इसको देख कर डरना नहीं है, बलकि इसको सीखना है सीखना तो पड़ेगा ना तो इस exercise को आप जरूर करें और दीरे-दीरे weight increase करें सुरू में heavy weight पर न जाएं चौती exercise है pull up काफी लड़कों पे एक भी pull up नहीं लगती है जिससे की वो demotivate हो जाते हैं और फिर वो उस exercise को छोड़ जेते हैं, करते नहीं है नहीं भई, आपको ऐसी गलती नहीं करनी है पहले आप support लेकर लगाएं दीरे-दीरे आप सीख जाएंगे एक तो लगा लेंगे, एक आप पे जरूर लग जाएगी पोशिस करें आप दीरे-दीरे दो लगेंगे, फिर तीन लगेंगे इस तरीके से आप दसवारा pull up आराम से लगा सकते हैं pull up exercise आपकी back muscles को गेन करने के लिए बहुत अच्छी exercise है इससे आपकी strength बढ़ती है, हातों की ताकत बढ़ती है तो pull up exercise को आप मिशना करें इससे आपकी multiple muscles से एक साथ काम करते हैं तो pull up आपको जरूर लगानी है पांच्वी exercise है squat इसमें भी आपको ego lifting करने की जरूरत नहीं है कि वो 100 kg से लगा रहा है तो मैं भी 100 kg की squat मारूंगा नहीं, पहले आप 20 kg से start करें फिर हरापते बेट बढ़ाते जाएं धीरे-धीरे बेट को increase करें पहले आप अपनी form को correct करें, सीखें इस exercise से आपका testosterone का level बहुत जल्दी बुष्ट होता है और मैं आपको बता दूँ कि आपके शरीज में जितना ज़्यादा testosterone होगा, उतनी ज़्यादा आप muscles gain कर पाएंगे और fat loss कर पाएंगे तो ये जो 5 exercise मैंने आपको बताईएं इन्हें आप हपते में 2 बार कर सकते हैं और अगर आप 2 बार नहीं कर सकते हैं तो एक बार तो आपको जरूर करनी है अगर आपको body का size बढ़ाना है strength gain करनी है, ताकत बढ़ानी है तो तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें अपने दोस्तों में सेर करें और इसी तरह के useful content देखने के लिए इस channel को subscribe जरूर करें तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद